What's up guys, welcome back to another blog. आज मंडे है और अभी तकरीबन एक बज चुका है। मैं सुबह उठ के नाश्ता भी कर चुका हूँ। आज दो स्लाइस ब्रेड और एक कप चाय, बस यही मेरा नाश्ता था। तो आज कुछ ख़ास नहीं था, आप लोग को दिखा नहीं पाया क्योंकि सुबह उठ के थोड़ा सा बिज़ी हो गया था। बेटे का क्लास था, बेटे को क्लास में बिठाना था, उसके बाद फिर उसका क्लास साढ़े बारह बजे ख़त्म हुआ। तो अभी मैं थोड़ा सा फ्री हुआ हूँ, मैं नहा वहा के फ्रेश हो चुका हूँ और अभी मेरे कुछ कॉल्स शुरू हो जाएंगे। मेरे जो भी coaching programs में ज्वाइन करते हैं उनको मैं कॉल लेना शुरू करता हूँ। डेढ़ बजे से लेके साढ़े छः सात बजे तक मेरा कॉल चलता है। बीच बीच में जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं ब्लॉग करता हूँ। खाना जब खाता हूँ, मौका मिलता है तो दिखाता हूँ। तो अभी मेरे को दिखाने के लिए कुछ भी नहीं है। अभी मैं जा रहा हूँ प्रोटीन शेक पीने क्योंकि मुझे थोड़ा सा भूख लग रहा है। ज़्यादा मैंने आज ब्रेकफास्ट में कुछ खाया नहीं है, तो मैं अभी प्रोटीन शेक बनाने जा रहा हूँ। सो दोस्तों, मेरा प्रोटीन शेक हो गया है रेडी। ये वे प्रोटीन है और इसमें मैंने एक केला भी मिलाया है। लेकिन काफ़ी लोगों को अभी भी ये कन्फ्यूजन रहता है कि वे प्रोटीन से किडनी डैमेज हो जाएगा, वे प्रोटीन लेने से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ, वे प्रोटीन से आपकी किडनी डैमेज नहीं होती है, हाई प्रोटीन डाइट लेने से आपकी किडनी डैमेज नहीं होती है। बार बार आप लोग को बता रहा हूँ, बार बार खुद खा के पी के आप लोग को दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये प्रोटीन शेक है, मैं पी रहा हूँ अभी, और किडनी बिल्कुल डैमेज नहीं होता है। आपके diabetes रिवर्स करने में वे प्रोटीन मदद करेगा। इसके बहुत सारे स्टडीज़ है कि वे प्रोटीन से आपकी diabetes रिवर्स होता है। कोई नहीं चाहता है कि आप अपना diabetes रिवर्स करें, इसीलिए जो चीज़ से भी diabetes रिवर्स हो सकती है वो चीज़ आप लोग को मना करते हैं। प्लीज़ ये सारे बातों पे भरोसा मत करिए, विश्वास मत करिए। वे प्रोटीन के ऊपर भी एक बहुत जल्दी डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा और साइंटिफिक स्टडीज़ के साथ बनाऊंगा ताकि आप लोग को यकीन हो जाए कि वे प्रोटीन पीने से किडनी डैमेज नहीं होती है, बल्कि वे प्रोटीन लेने से आपकी diabetes रिवर्सल में मदद करती है। तो वे प्रोटीन से घबराइए मत, हाई प्रोटीन डाइट से मत घबराइए, प्रोटीन शेक पीते रहिए, लेकिन आपकी जितनी ज़रूरत है उतनी ही पीजिए। कोशिश करिए कि खाने से प्रोटीन मीट कर ले, अगर खाने से मीट नहीं कर सकते उसी कंडीशन में आप प्रोटीन पाउडर ले सकते हैं, क्योंकि प्रोटीन पाउडर एक सप्लीमेंट है और मैं बार-बार आप लोग को कहता हूं कि supplement should not be meal replacement. साढ़े तीन बज चुका है और मौसम देखो पूरा काला बादल छाया हुआ है। ये देखो पूरा काला हो रखा है एकदम, ऐसा लग रहा है कि अंधेरा हो गया है पूरा, जबकि साढ़े तीन ही बज रहे हैं। और मुझे अभी लग रहा है थोड़ा सा भूख, तो मैं जा रहा हूँ अभी खाना खाने। आइए दिखाते हैं आपको आज लंच में क्या है।
Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world.
तो बेटा ऑलरेडी खाना खा चुका है। क्या खाया आज? क्या खाया?
मैं टायर्ड हूँ, मुझे गर्मी लग रही है।
गर्मी लग रही है? ठीक है, चलो आप रेस्ट करो। ओके ठीक है। खाना खाया आपने? क्या खाया?
मैं नहीं पता है।
अच्छा ठीक है। ये देखो इसके कितने सारे से खिलौने, पूरा भर दिया है एकदम खिलौने से। क्योंकि साढ़े तीन बज चुका है तो इसलिए रीमा ऑलरेडी चली गई है, उसने खाना मेरा लगा दिया है। आइए आपको दिखाते हैं कि मेरा खाना क्या है। ये देखो, ये ढक के गई है खाना और दिखाते हैं अभी आपको खाने में क्या है। तो मेरा आज के लंच में है पनीर और शिमला मिर्च, ये खीरा भी है कुछ, आप देख सकते हो, दो अंडा करी, ये कुछ और सब्जी है मुझे समझ में नहीं आ रहा, ये लौकी का सब्जी लग रहा है, और ये तो मुझे पता नहीं क्या सब्जी है, कुछ और सब्जी है। और ये दो रोटी, आज दो रोटी खाऊंगा। तो ये है मेरा आज का लंच। आज क्या बना रहे हो दिखाओ, क्या चीज़ है ये? कुछ अच्छा सा लग रहा है ये, कुछ सुंदर सुंदर क्या बना रहे हो? ये कौन सा कैरेक्टर है? और ये देखो बेटा सो गया, कंबल ओढ़ के एकदम मुंह ढक लिया है और यहीं पे सो गया। मैं यहीं पे कॉल वगैरह ले रहा हूँ, काम मैं यहीं पे कर रहा हूँ, तो अकेले बैठ नहीं सक रहा था, तो अब आ गया मेरे पास। तो दोस्तों सात बज चुका है अभी और मेरा अभी अभी जस्ट कॉल ख़त्म हुआ है। डेढ़ बजे से मैं कॉल ले रहा था और सात बजे तक लगातार कॉल था, एक के बाद एक कॉल। बीच में मुझे थोड़ा सा टाइम मिला था तो मैंने खाना खा लिया, आप लोग को दिखाया था। बेटा भी मेरे पास आके सो गया क्योंकि वो खेलते खेलते टीवी देखते देखते बोर हो गया, तो मेरे पास आके वो सो गया। अभी मुझे थोड़ा सा हेडेक हो रहा है, थोड़ा सा अजीब टाइप का लग रहा है, तो मैं थोड़ा सा चाय बनाने जा रहा हूँ। वाइफ अभी तक आई नहीं है तो मैं चाय अपने लिए भी बना दूंगा, वाइफ के लिए भी बना लूँगा। और चाय पियेंगे तो थोड़ा सा मुझे लगता है कि फ्रेशनेस आएगा, तो मैं जा रहा हूँ अभी चाय बनाने। तो मेरा चाय हो गया है रेडी। ये स्पेशल चाय है, ये दूध वाली चाय है, इसमें अदरक डाला है मैंने, लेकिन मैं चीनी नहीं डालता हूँ इसमें, मैं इसमें स्टीविया मिलाता हूँ। बहुत साल हो गए मेरे को चीनी नहीं लेता हूँ, क्योंकि जब मैं इसमें चीनी नहीं डालता हूँ तो मेरे पास थोड़ा ऑप्शन बच जाता है कहीं और से कार्बोहाइड्रेट लेने का, कहीं और से ग्लूकोज लेने का, तो इसलिए मैं इसमें चीनी नहीं मिलाता हूँ। और ये पी के बताता हूँ कि आज चाय कैसे बनाए। बहुत ही बढ़िया ये चाय पियेंगे ना, मेरे हाथ का चाय पियेंगे तो आपका एकदम माइंड फ्रेश हो जाएगा। लेकिन चाय मैं कभी भी अकेले पीता नहीं। और चाय के साथ आज क्या है आप देख लो, ये ये रोस्टेड बादाम है और काजू है। तो रोस्टेड बादाम और काजू आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है।
टेस्टी भी बहुत है, इसमें बहुत हेल्दी फैट होता है जो आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो बादाम, अखरोट, काजू ये ज़रूर खाइए, इसमें बहुत ज़्यादा हेल्दी फैट होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, विटामिन ई होता है जो आपके स्किन के लिए बहुत अच्छा है। आप देखेंगे कि आपका स्किन काफ़ी ग्लो करने लगेगा जब आप नट्स एंड सीड्स खाएंगे, और साथ ही साथ आपका हेल्थ भी बहुत अच्छा रहेगा। तो मैं एंजॉय करता हूँ अपना चाय और इसके बाद फिर आप लोग से जल्दी मिलते हैं। ये देखो बेटे को क्या कर रहा है, कुछ ना कुछ बनाता रहता है, कुछ ना कुछ काम करता रहता है, खाली कभी भी नहीं बैठता है। ये देखो ये खाना भी नहीं खाया अभी और ये सोने का बहाना कर रहा है। तो गाइज़ अभी साढ़े दस बज रहे हैं और मुझे भूख लग रहा है थोड़ा सा अभी, तो मैं इसलिए खाना खाने जा रहा हूँ क्योंकि उसके बाद दो घंटे बाद कम से कम सोना है। तो आप लोग को एक चीज़ ध्यान रखना है, खाना आप चाहे कितने बजे भी खाएं लेकिन सोना आपको दो घंटे बाद है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपको आठ बजे खाना है, नौ बजे खाना है या छः बजे खाना है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई नियम नहीं है। आपके काम के ऊपर डिपेंड करता है। आप कई लोग रात को काम करते हैं, कई लोग नौ दस बजे ग्यारह बजे घर पे आते हैं, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपके लाइफस्टाइल के हिसाब से आप खाना खाइए, ना कि छः बजे खाना खा के बैठ जाइए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आज मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि आप खाना कभी भी खा सकते हैं, जब भूख लगे तब खाना है, लेकिन खाना खाने के दो घंटे बाद ही सोइए तो डाइजेशन अच्छा होगा और आप एक हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। अभी मुझे भूख लग रहा है तो मैं अभी जा रहा हूँ खाना खाने। तो गाइज़ आज डिनर में बन रहा है हरियाली फ़िश। ये देखो ये फ़िश है, इसमें ग्रीन सॉस हमने डाला हुआ है, ग्रीन चटनी टाइप मिलाया हुआ है और इसको अभी पका रहे हैं। ये दो मिनट में पक जाएगा, उसके बाद यही हम आज खाएंगे। तो दोस्तों ये है मेरा डिनर। आप देखो ये तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम के आसपास चावल है। इसके ऊपर हमने थोड़ा सा घी डाल दिया है और जो आपको दिखाया था हरियाली फ़िश वही है। तो फ़िश है, चावल है, घी है और यहाँ पे एक मिल्क शेक भी है। तो आज इसमें प्रोटीन पाउडर मैंने नहीं डाला है क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी अच्छा खासा प्रोटीन है जो फ़िश के रूप में है। और इसमें मैंने दूध लिया है और थोड़ा सा बादाम डाला है और एक केला डाला है। तो दोस्तों अब वक्त आ गया है इस ब्लॉग को ख़त्म करने का, और ख़त्म करने के पहले दो शाउट आउट, और बहुत दिनों बाद आज एक मुझे नेगेटिव शाउट आउट देने को मिल गया है। तो आज दो शाउट आउट दूंगा, एक नेगेटिव होगा और एक पॉजिटिव होगा। बहुत दिन बाद आज एक नेगेटिव, अ, कमेंट मिला है, तो लेते हैं नेगेटिव कमेंट सबसे पहले। तो नेगेटिव कमेंट है डॉक्टर सौरभ सिंह का, और ये लिखते हैं कि बेवकूफ़ ने टाइम वेस्ट कर दिया, कुछ लॉजिक के साथ बताया नहीं है। ये एक, अ, वीडियो मैंने बनाया था कि गधे मत बनो, और वो गोकी वॉच के ऊपर था, और ये आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो ज़रूर देखना और बताना कि उसमें मैंने क्या गलत बताया है, गलत बताया या सही बताया। आप लोग उस वीडियो को देखो और कमेंट करके ज़रूर बताना उस वीडियो में कि गधे मत बनो। मैंने आपको समझाया था कि गधे नहीं बनना है आप लोगों को, क्योंकि एक ऐड आया था अक्षय कुमार जी का और वो कह रहे थे कि गधे मत बनो, पहले देखो, सीखो और समझो, फिर कुछ भी चीज़ करो। तो इसीलिए मैंने उसी ऐड के ऊपर वो वीडियो <laughs> बनाया था। देखना ज़रूर, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। लेकिन डॉक्टर सौरभ सिंह कहते हैं बेवकूफ़ ने टाइम वेस्ट कर दिया। तो ये डॉक्टर लिख रहे हैं अपने नाम के आगे और इनकी लैंग्वेज देखो आप कैसे लिख रहे हैं। तो ये किस टाइप का डॉक्टर है मुझे नहीं मालूम है कि एमबीबीएस डॉक्टर है, एलोपैथी डॉक्टर है, आयुर्वेद डॉक्टर है, पीएचडी डॉक्टर है या फिर क्वैक है। बहुत सारे क्वैक भी अपने पहले डॉक्टर लिखते हैं, तो मुझे मालूम नहीं है डॉक्टर सौरभ सिंह आप क्या लिख रहे हैं। सारी दुनिया आज देखेगा कि डॉक्टर सौरभ सिंह का भाषा कैसा है और जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर ये वीडियो डॉक्टर सौरभ सिंह तक पहुंचा सकते हैं तो पहुंचा दीजिएगा। और बेवकूफ़ कौन है इस वीडियो के कमेंट में आप लोग ज़रूर लिखना। जो आप लोग को diabetes REVERSAL सिखा रहे हैं वो बेवकूफ़ है, या मेरे वीडियो में आके जो कमेंट कर रहे हैं वो बेवकूफ़ है। आप लोग ज़रूर इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आखिर बेवकूफ़ कौन है। और नेगेटिव कमेंट के बाद एक पॉजिटिव कमेंट लेते हैं, क्योंकि हमेशा हर चीज़ को एक पॉजिटिव नोट में ख़त्म करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। तो इस ब्लॉग को भी पॉजिटिव नोट के साथ ख़त्म करेंगे, एक पॉजिटिव शाउट आउट दे के ख़त्म करेंगे। और आज का पॉजिटिव शाउट आउट है कृति सोदा जी का। कृति जी लिखते हैं, फ्यू पीपल सेज डॉक्टर भगवान का स्वरूप होते हैं, I can see that when I am watching your videos. तो Kriti ji thank you so much, आपने मुझे इस काबिल समझा। लेकिन मैं कोई भगवान नहीं हूँ, मैं एक आम इंसान हूँ, मैं एक छोटा मोटा डॉक्टर हूँ और आप लोगों के लिए सेवा कर रहा हूँ। diabetes REVERSAL मुमकिन है, इसी पे काम कर रहा हूँ। मैंने अपना diabetes रिवर्स किया है, मेरे बहुत सारे पेशेंट्स ने अपना diabetes रिवर्स किया है और इसी के लिए मैं काम कर रहा हूँ ताकि आप लोग भी अपना diabetes रिवर्स कर सके। तो उम्मीद करता हूँ ये ब्लॉग भी आप लोग को अच्छा लगा होगा। कमेंट में ज़रूर बताना ये ब्लॉग आप लोग को कैसा लगा। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस ब्लॉग को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।